हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल RUHI EDUCATOR पे आप लोगों का बहुत बहुत welcome है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स, आप लोग प्लीज़ अपना ख्याल रखिएगा, आप लोग अच्छे होंगे और सेफ रहिएगा और, और अपने जितने भी आपके रिलेटिव्स हैं और अपने पेरेंट्स हैं, प्लीज़ उन सब का ख्याल रखिएगा फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स डेली डेली एमसीक्यू करते रहिएगा, डेली डेली थोड़ी थोड़ी स्टडी करते रहिए। तो चलिए आज जो हम टेन क्वेश्चन आंसर की सीरीज़ में BRYOPHYTES का नेक्स्ट पार्ट लेकर के आए हैं फ्रेंड्स। और क्वेश्चन नंबर वन है आपके सामने, asexual reproduction in liverworts takes place by. तो लिवरवर्ट्स में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात हो रही है फ्रेंड्स। ऑप्शन ए है fragmentation of thalli and gemmae formation, यानी कि थैलस का फ्रेगमेंटेशन होता है और जेमा फॉर्मेशन होता है। ऑप्शन बी है gemma formation and diploid spore formation. Option C spore formation and isogamy. Option D fragmentation of zoospore formation. तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे थोड़ी बात कर लेते हैं। जो लिवरवर्ट्स होते हैं उनमें जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है वो थैलस के फ्रैगमेंटेशन से होता है, यानी कि थैलस का जो फ्रैग जो थैलस है उसके वो छोटे-छोटे खंडों में टूट करके फिर वो गिर जाता है और फिर वहीं पे न्यू बॉडी निकल आती है। और या तो फिर एक स्पेशलाइज स्ट्रक्चर बनते हैं फ्रेंड्स, जिनको जेमा या जेमा कप कहते हैं। जैसे कि फ्रेंड्स मैं थोड़ा सा यहाँ पर आपको बता देती हूँ, ये जैसे अगर आपका ये थैलस है तो थैलस में कप लाइक स्ट्रक्चर बने होते हैं। आपने इसका जो पिक्चर है वो बिल्कुल देखा होगा अपनी बुक्स में। तो इस तरीके से कप लाइक स्ट्रक्चर देखिए ऐसे बने होते हैं और फिर नया जो इनका जो निकलता है प्लांट बॉडी, ये इसी से रिप्रोडक्शन इसी के थ्रू जो आगे निकल आता है और फिर इस तरीके से कुछ इसका स्ट्रक्चर होता है फ्रेंड्स, ठीक है। और दो अलग-अलग प्लांट बॉडी बनती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, नेक्स्ट क्वेश्चन है gemma are asexual reproductive bodies of. तो यहाँ पे ऑप्शन ए है brown algae, option B mosses, option C liverworts and option D red algae. तो देखिए फ्रेंड्स, अभी अभी जस्ट हमने बात की थी कि जेमा के थ्रू जो रिप्रोडक्शन होता है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन वो किस में होता है। तो यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन सी लिवरवर्ट्स बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स देखिए, थोड़े से क्वेश्चन मैं एक दूसरे से रिलेटेड भी लेकर के आती हूँ, क्योंकि इससे ये होता है कि आप लोगों का कोई एक टॉपिक बिल्कुल तैयार हो जाता है, तो ये बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। जैसे कि अगर हमने एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात की है तो इसमें हम लिवरवर्ट्स में आपको ये बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि इसमें जेमा के थ्रू या फिर फ्रेगमेंटेशन के थ्रू एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, क्योंकि कोई भी चीज़ अगर हम बार बार पढ़ते हैं फ्रेंड्स तो वो हमारे दिमाग में बिल्कुल बैठ जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग लेकर के आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है gemma are specialised structure produced in liverworts these are. तो ये कहा जा रहा है कि जेमा एक स्पेशलाइज्ड स्ट्रक्चर है और ये लिवरवर्ट्स में प्रोड्यूस होते हैं। ये क्या हैं? These are option A non green multicellular asexual buds, non green multicellular asexual buds which develops in gemma cup. तो ये कहा जा रहा है कि ये नॉन ग्रीन है, यानी हरे नहीं है, क्लोरोफिल नहीं है इनमें, और मल्टी सेलुलर हैं और ये एसेक्सुअल बड्स हैं, यानी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में काम नहीं आएंगी, एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस करेंगी। और दूसरा आगे है कि ये जेमा कप्स में डेवलप होते हैं, ठीक है, develops in gemma cup. Option B है हमारे पास green multicellular asexual buds which develop in gemma cups की ये ग्रीन होते हैं और मल्टी सेलुलर होते हैं और एसेक्सुअल बड होते हैं कि जो जेमा कप में डेवलप होते हैं। फिर सी ऑप्शन अगेन हमारे पास है non green multicellular diploid sexual spores, ठीक है। और ऑप्शन डी है हमारे पास ग्रीन है, यूनिसेलुलर है, डिप्लॉयड है और, और सेक्सुअल स्पोर्स हैं। तो देखिए अभी हम लोग इसके पहले के क्वेश्चन में ये बात कर चुके हैं फ्रेंड्स कि ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में यूज़ होते हैं। ओके, तो यहाँ पर जो हमारे पास ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो क्या होगा, यहाँ पे सबसे पहले तो एसेक्सुअल बर्ड्स हम लोग देखेंगे, उसके बाद फिर देखेंगे कि जेमा कप में बनती है बिल्कुल, क्योंकि जेमा, जेमी जो है वो स्पेशलाइज स्ट्रक्चर होते हैं और वो जेमा कप में बनते हैं। फिर उसके बाद ये ग्रीन होते हैं, इनका थैलस पूरा ग्रीन होता है फ्रेंड्स। तो ये हमारे पास बी जो ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, मल्टी सेलुलर। तो बी है green multicellular asexual bud which develops in gemma cup. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर है, gemma are multicellular green structure for. देखिए यहाँ पे अगेन उसी से रिलेटेड मैंने लिया हुआ है, gemma are multicellular green structure for vegetative propagation, these are found inside gemma cups. तो अब आपको बताना है यहाँ पे कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा फ्रेंड्स। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास जो ऑप्शन करेक्ट होने जा रहा है वो है इन मार्केंशिया, यानी कि जो मार्केंशिया होता है फ्रेंड्स उसकी जो प्लांट बॉडी होती है वो डॉर्सी वेंट्रली फ्लैटेंड होती है, ठीक है, और प्रोस्ट्रेट यानी कि पड़ी हुई होती है, प्रोस्ट्रेट ज़मीन पर ऐसे आ, क्या कहते हैं उसके ज़मीन के पैरेलल वो ग्रोथ करती है, और डाइकोटोमसली ब्रांच्ड होती है, उसका थैलस ब्रांच भी होता है। और जो थैलस होता है फ्रेंड्स वो क्या होता है कि वो एक इसके थैलस पे एक नॉच भी बनी होती है, ठीक है, ऐसे जैसे कि मैंने अभी एक थैलस बना करके दिखाया था और इस तरीके से जेमा कप बनाए थे। तो देखिए इस तरह से जेमा कप बनाए थे, फिर यहाँ से इनकी जो बॉडी है आगे रिप्रोडक्टिव बॉडी आगे जो वो ग्रोथ करती है, प्लांट ग्रोथ करता है। तो इसके बाद ये जो कप शेप्ड के होते हैं स्ट्रक्चर, ये आपको बिल्कुल याद रखना है, इसीलिए इनको जेमा कप कहते हैं। और ये स्मूथ होते हैं, ठीक है, और इनकी जो मार्जिन होती है वो फ्रिल्ड होती है, जैसे कि ऐसे ऐसे फ्रॉक वगैरह की फ्रिल होती है ना, वैसे फ्रिल्ड होती हैं। और इसके बाद क्या होता है फ्रेंड्स कि ये जो कप होते हैं वो एसेक्सुअल रिप्रोडक्टिव बॉडीज़ जिनको जेमा कहते हैं उसमें होते हैं। तो ये जो सारी चीज़ें हैं ये ऑप्शन बी को इंडिकेट करती हैं, ये मार्केंशिया थैलस है इसका आंसर, ठीक है, तो ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए select the option, question five है, select the option that includes only liverworts, ठीक है, इसमें ऐसा ऑप्शन चूज करना है जो सिर्फ लिवर वर्ड्स हैं जिसमें, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन ए है रिक्सिया मार्केंशिया, ऑप्शन बी है फ्यूनेरिया रिक्सिया, ऑप्शन सी है Polytrichum Marchantia and option D है बोथ ए एंड सी। तो फ्रेंड्स देखिए जो यहाँ पे आपका फ्यूनेरिया और पॉलीट्रिक पॉलीट्राइकम होता है, ये मॉसेज होते हैं, ठीक है, और रिक्सिया एंड मार्केंसिया वो लिवरवर्ट्स होते हैं। तो अभी आपको यहाँ पे ऑप्शन चूज़ करना है रिक्सिया और मार्केंसिया वाला, यानी कि ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, रिक्सिया और मार्केंशिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास question number six, in Funaria the haploid structure is. Funaria में हैप्लॉइड स्ट्रक्चर कौन सा है? हैप्लॉइड तो फ्रेंड्स आप लोगों को पता ही है, जो एन होता है उसको हम लोग हैप्लॉइड बोलते हैं, और जो टू एन होता है यानी डिप्लॉयड न्यूक्लियस होता है वो टू एन होता है, ठीक है। तो यहाँ पर अब देखिए हमारे पास जो ऑप्शन है, option A protonema, option B capsule, option C columella, option D है सीटा। तो फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे, देखिए जो फ्यूनेरिया होता है फ्रेंड्स उसमें जो गैमेटोफाइटिक स्टेज होती है वो एन होती है, यानी गैमीट्स आपको पता है गैमीट्स के लिए हम लोग एन यूज़ करते हैं, ठीक है। तो जो गैमेटोफाइटिक स्टेज होती है वो एन होती है, और स्पोरोफाइटिक स्टेज जो होती है, ये देखिए गैमेटोफाइट ये एन होती है, ठीक है। और स्पोरोफाइटिक स्टेज जो होती है वो टू एन होती है, ठीक है। और आप जानते हैं कि अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन भी होता है, यानी गैमेटोफाइट स्टेज आएगी फिर स्पोरोफाइट स्टेज आएगी, गैमेटोफाइट स्पोरोफाइट ऐसे होती है, ठीक है। तो नेक्स्ट अब होता क्या है फ्रेंड्स, ये जो गैमेटोफाइटिक स्टेज होती है या जनरेशन होती है ये प्रोटोनीमा रिप्रेजेंट करता है इसको, यानी ये प्रोटोनीमा शो जो है के द्वारा रिप्रेजेंट की जाती है। और ये जो प्रोटोनीमा होता है वही गैमेटोफाइटिक होता है, हैप्लॉइड होता है, और ये शॉर्ट लिव्ड होता है, यानी बहुत कम टाइम के लिए ये होता है, उसके बाद फिर ये डिजनरेट हो जाता है, डेवलप हो जाता है किसी और स्ट्रक्चर में। तो फिर ये जो प्रोटोनीमा है फ्रेंड्स ये स्पर्मेटोजॉइड प्रोड्यूस करता है, ठीक है, किसमें, एंथ्रीडियम में, यानी कि जो एंथ्रीडियम होती है वो मेल शूट होती है, इसमें स्पर्मेटोजॉइड प्रोड्यूस होते हैं। और जो आर्किगोनियम होती है वो फीमेल शूट होती है, फीमेल प्लांट होती है, और इसमें एग प्रोड्यूस होते हैं। इसका मतलब फ्रेंड्स यहाँ पे मेल और फीमेल जो होती है वो एक शूट, एक ही प्ला-, एक प्लांट पे मेल और फीमेल दोनों शूट होती है। तो देखिए आपको फीमेल फ्यूनेरिया का कुछ स्ट्रक्चर भी याद होगा फ्रेंड्स, इस तरीके से कुछ होता है। देखिए मैं थोड़ा बता भी देती हूँ, ऐसे करके होता है स्ट्रक्चर, यहाँ पे ऐसे होता है, फिर यहाँ पे बहुत सारे लीव्स के वर्ल्स होते हैं, ठीक है। इसमें गैमेटोफाइटिक स्टेज भी होती है, स्पोरोफाइटिक स्टेज भी, ये कैप्सूल होता है फ्रेंड्स, देखिए ये कैप्सूल है यहाँ पे। चलिए तो यहाँ पे आपको पता चल गया कि आर्किगोनिया भी है जिसमें कि, आर्किगोनिया जिसमें एग होती है, एंथ्रीडियम भी है जिसमें कि, मेल, जो होता है, ठीक है, स्पर्मेटोजॉइड प्रोड्यूस करता है, और जो प्रोटोनीमा होता है वो शॉर्ट लिव्ड होता है, और वही गैमेटोफाइटिक स्टेज होती है या हैप्लॉइड होती है। तो हैप्लॉइड स्ट्रक्चर इसमें कौन सा हो जाएगा फ्रेंड्स, प्रोटोनीमा हो जाएगा। ये बिल्कुल याद रखिएगा कि प्रोटोनीमा ही फ्यूनेरिया में हैप्लॉइड स्ट्रक्चर होता है। चलिए Now next अब बात करते हैं प्रोटोनीमा के। प्रोटोनीमा का स्ट्रक्चर थोड़ा ऐसे होता है फ्रेंड्स, थोड़ा बहुत, ठीक है, ऐसे ऐसे ये फ्रेगमेंट्स बन जाते हैं इसमें। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन सेवन। क्वेश्चन सेवन है हमारे पास, the sporophytic phase in Funaria is well developed and composed of. तो ऑप्शन ए है हमारे पास कैप्सूल ओनली, ऑप्शन बी है spore sac, option C fruit and capsule, option D fruit seta and capsule. तो यहाँ पे हमारे पास जो ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो कौन सा सही हो जाएगा। देखिए जो स्पोरोफाइट है फ्रेंड्स, उस फ्यूनेरिया का जो स्पोरोफाइट है क्या होता है कि उसमें जो फुट होता है वो एम्बेडेड होता है, यानी फुट सीटा ये होता है ना, आ, जो जिसमें डिवाइड करते हैं फुट सीटा एंड कैप्सूल। तो जो फुट होता है वो एम्बेडेड होता है और एक बहुत ही कर्व्ड कर्व्ड सा सीटा पार्ट होता है जो मैंने अभी ड्रॉ किया था, और टर्मिनल यानी सबसे आगे की तरफ कैप्सूल होता है, ठीक है। इन तीन पार्ट्स में इसको डिवाइड कर सकते हैं। तो स्पोरोफाइट जो होता है वो न्यूट्रिशनली डिपेंड होता है गैमेटोफाइट पे, यानी स्पोरोफाइट अपना जो न्यूट्रिशन है, खाना पीना है, वो गैमेटोफाइट से ही लेगा, उस पर डिपेंड करता है। तो यहाँ पे अब देखिए कि कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन जो डी है फ्रेंड्स वो बिल्कुल सही हो जाएगा, फूट सीटा एंड कैप्सूल, यानी कि जो स्पोरोफाइटिक फेज़ है फ्यूनेरिया की वो बहुत ही डेवलप होती है और उस वो किस किस से बनी होती है, फूट से, सीटा से और कैप्सूल से बनी होती है। नेक्स्ट हमारे पास जो है वो क्वेश्चन नंबर एट है, which of the following is not a moss. इसमें से कौन सा मॉस नहीं है। तो चलिए ऑप्शन ए है Polytrichum, option B Sphagnum, option C Funaria, option D Riccia. तो अभी तो फ्रेंड्स हम लोगों ने प्रीवियस क्वेश्चन में, पहले क्वेश्चन में पढ़ा था कि रिक्सिया एंड मार्केंशिया ये लिवरवर्ट्स में आते हैं, मॉस में नहीं आते हैं। तो यहाँ पे जो ऑप्शन हमारे पास डी है फ्रेंड्स रिक्सिया वाला वो बिल्कुल करेक्ट है, ये मॉस नहीं है। चलिए नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास question number nine, Funaria requires water because. Funaria को वाटर की ज़रूरत क्यों होती है? Funaria requires water because. Option A है fertilization occurs in water only, and option B है Funaria is a hydrophyte, option C है plant need water for gametogenesis, and option D gametangia can not develop without water. तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। आप सभी लोग जानते हैं कि जो फ्यूनेरिया है वो ब्रायोफाइटा, BRYOPHYTES को फर्टिलाइजेशन के लिए बिल्कुल वाटर बहुत ही बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होता है फर्टिलाइजेशन के लिए वाटर। क्यों? क्योंकि इनके जो एंथ्रोजॉइड्स होते हैं फ्रेंड्स वो वाटर में ही तैर करके जाते हैं और आर्किगोनिया तक पहुँचते हैं।
और ये ऐसे डैम्प और शेड वाले प्लेसेस में होते हैं जिनके आसपास वाटर भी होता है, बट ये फ्यूनेरिया बट हाइड्रोफाइट्स नहीं है फ्रेंड्स, ठीक है। और यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट हमारे पास आता क्वेश्चन है फ्रेंड्स, यहाँ पे एक मिनट, नेक्स्ट हमारे पास हमारे पास कौन सा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टेन है यहाँ पे, a moss sperm moves by means of, ठीक है, मॉस का स्पर्म कैसे मूव करता है। तो अब आप लोग इसका ऑप्शन देखिए, option A pseudopodia, option B cilia, option, option B cilia, option C flagella and option D any of these. तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए आपको पता है कि जो इसका स्पर्म होता है, ठीक है, जो इसका स्पर्म होता है उस एंथ्रोजॉइड होता है, उसमें दो फ्लैजिला होते हैं फ्रेंड्स, इस तरीके से फ्लैजिलेटेड स्ट्रक्चर होता है फ्रेंड्स, थोड़ा सा इस तरह से कोइल्ड आपने कहीं देखा होगा बुक में, तो इस तरीके का स्ट्रक्चर होता है। तो यहाँ पे हमारे पास जो ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा फ्रेंड्स। ओके, तो चलिए होपफुली आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा फ्रेंड्स, ये मेरी कोशिश है और कि आप लोगों तक मैं इस तरीके के लेक्चर लेकर के आऊँ और आपकी डेली डेली एटलीस्ट एक प्रैक्टिस तो होती ही रहे। और फ्रेंड्स आप लोग प्लीज़ इसको लाइक, सपोर्ट और शेयर ज़रूर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा मेरे चैनल पे। और फ्रेंड्स मेरा बायोलॉजी ब्लूम का एक चैनल है जिस पे मैं डेली नीट के जो पी वाई क्यूज़ हैं और अच्छे अच्छे वो सारे जो नीट और, और अदर बायोलॉजी के एग्जाम्स हैं उनसे रिलेटेड वीडियोस अपलोड करती हूँ फ्रेंड्स। अगर आप लोगों को वहाँ से कोई हेल्प चाहिए तो प्लीज़ आप लोग वहाँ पे जा कर के देख सकते हैं। चलिए वो भी बहुत अच्छे क्वेश्चन है, बायोलॉजी के स्टैंडर्ड क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स चलिए आज का लेक्चर यहीं पे ख़त्म होता है, एंड होता है। Thank you so much.